National highway authority of India की बड़ी लापरवाही बनी मुसीबत। जाने पूरी खबर insaaf ki baat पर। नमस्कार, आप देख रहे हैं insaaf ki baat और मैं हूं आपके साथ प्रियंका चावला। साइबर सिटी gurugram में national highway authority of India यानी NHAI की एक बड़ी लापरवाही की खबर सामने आई है। जी हां, दरअसल NHAI द्वारा gurugram के एनएच अड़तालीस हाईवे के इफ्को चौक फ्लाईओवर की दीवार को पानी की एक बड़ी पाइपलाइन के ऊपर ही खड़ा कर दिया गया, जिसके चलते कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक जीएमडीए की ओर से NHAI को लिखे गए पत्र से इसका खुलासा हुआ, जिसमें gurugram महानगर विकास प्राधिकरण ने NHAI को पानी की लाइन को शिफ्ट करने के लिए एक पत्र लिखा और इस लाइन को शिफ्ट करने की बात कही। बता दें कि इस फ्लाईओवर का निर्माण 2016 में शुरू हुआ था और 2019 में इसको तैयार कर जनता को सौंप दिया गया था। इतना ही नहीं, आठ सौ चौरासी मीटर लंबे इस फ्लाईओवर का निर्माण करीब अड़तीस करोड़ की लागत से हुआ था। जरा सुनिए अधिकारी का इस पर क्या कहना है।
देखिए, ये मामला संज्ञान में आया जब 2021 के अंदर हमारी master water supply sewer line वहाँ पे धंस गई थी। तब तब समझ देखा गया कि हमारी वहाँ पे आ, सीवर की लाइन के साथ साथ पानी की लाइन भी उसके ऊपर से जा रही है, जो कि डायरेक्टली आरीवाल के नीचे है। तो बार बार उनको हमने रिमाइंडर काफ़ी लिखे, बताया गया कि इसका आप शिफ्ट कराएं, आ, ये आरीवाल के नीचे है, इसे डेंजरस हो सकता है। तो अभी वो टेकअप उनसे कर रहे हैं, रेगुलर उनके टच में हैं।
साइबर सिटी gurugram में NHAI की बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया है। दरअसल gurugram के एनएच अड़तालीस के इफ्को चौक फ्लाईओवर की दीवार एक बड़ी पाइपलाइन के ऊपर टेक दी गई है, जिसके चलते कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब जीएमडीए ने NHAI को इस बाबत पत्र लिखा।
अधिकारी की माने तो इससे पहले भी इस पाइपलाइन में लीकेज होने के कारण ये सड़क धंस चुकी है और अब संभावना जताई जा रही है कि अगर इस लाइन को शिफ्ट नहीं किया गया तो कभी भी फ्लाईओवर की दीवार नीचे धंस जाएगी और एक बड़ा हादसा हो सकता है। देश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें insaaf ki baat.